Facebook conversions को ही हम पढ़ रहे हैं कि Facebook के थ्रू सेल कैसे करनी है, ठीक है। उसकी इम्प्लीमेंटेशन हमने पढ़ ली, तरीका समझ लिया। अब हम देखें कौन से ऐसे टूल्स हैं Facebook पे जो कन्वर्जन के लिए हैं, सेल्स के लिए हैं, और उनको आपने कैसे इस्तेमाल करना है। सो, आप जब Facebook पे एड्स मैनेजर में जाते हो, कैंपेन में जाते हो, एड सेट में, एड सेट में ऑफ़र होता है लिखा हुआ, ऑडियंस होता है, बजट और स्केड्यूल होता है, फॉर्मेट होता है। ये ऐसे टूल्स हैं, ये Facebook के वो चीज़ें हैं जो आप अपनी Conversion Campaigns के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। Facebook Offer तो बहुत मज़े की चीज़ है। ऑफ़र क्या होता है, सिंपली आपने लिख देखेंगे अपना, अगर आप बिजनेस पेज खोलें तो उस पर भी लिखा होता है क्रिएट एन ऑफ़र, या एड कैंपेन सेटअप करने लगे तो उसमें भी ऑप्शन आती है ऑफ़र की। सो ऑफ़र क्या होती है कि 50% off, 30% off, coupon code, use this coupon, fifteen dollars का कूपन, थर्टी डॉलर्स का कूपन, फिफ्टी डॉलर्स का। सो, आप क्या करते हैं कि आप ऑफ़र्स अपनी ऑनलाइन भी हों और ऑफलाइन भी आपकी ऑफ़र रिडीमेबल हो। आप अपना ऐड चलाओ, उसके अंदर जो भी आप कूपन दे रहे हो, जो भी चीज़ दे रहे हो, वो ऑनलाइन और ऑफलाइन दो दोनों हो, ताकि लोग अगर आपके स्टोर से ख़रीदना चाहें स्टोर से ख़रीद लें, वेबसाइट से ख़रीदना चाहें वेबसाइट से ख़रीद लें। फिर ऑफ़र्स अगर आप अच्छी इस्तेमाल करना चाहते हो तो इन ऐप नोटिफिकेशन ज़रूर ऑफ़र करो, सो that अगर किसी बंदे ने आपके ऑफ़र पे क्लिक किया भी है और वो बाद में उसने बाय नहीं किया तो वो उसको नोटिफाई ज़रूर कर दे कि ऑफ़र एक्सपायर होने वाली है, इतने दिन रह गए हैं, एक्सेट्रा। फिर जब लोगों, ये भी उसके अंदर ऑप्शन होती है, इवन इस हद तक ऑप्शन होती है कि जब लोग आपकी एक ऑफ़र को व्यू कर लेते हैं या उन्होंने उसको सेव कर लिया है, तो जब वो आपके, फॉर एग्जांपल आपका स्टोर है जेल रोड पे, वो जेल रोड से गुजर रहे हैं तो उनको उनके फ़ोन पे नोटिफिकेशन आ जाए कि यार जेल रोड पे ये फलां सेल लगी हुई है फिफ्टी परसेंट ऑफ की। सो ऑफ़र के अंदर इतनी डिटेल इंफॉर्मेशन अवेलेबल है कि आप लोगों को इस हद तक टारगेट कर सकते हैं। सो Facebook न्यूज़ फीड में भी ऑफ़र्स के ऐड होते हैं। आप जब अपनी ऐड टर्न ऑन करते हो अपनी ऑफ़र तो वो न्यूज़ फीड में नज़र आना शुरू हो जाती है। अच्छा, ये हो गया ऑफ़र। नंबर टू टूल है ऑडियंस का, कि ऑडियंस को ब्रॉड कैसे करना है Facebook टूल्स के थ्रू। यार ये बहुत मज़े की Facebook के अंदर चीज़ है कि आप चाहते हो ज़्यादा से ज़्यादा लोग कन्वर्ट करें और आप इसके लिए एक्सपेंशन का फीचर इस्तेमाल करोगे। एक्सपेंशन का फीचर क्या है कि पहले ना Facebook के ऊपर लेट्स से आपने अपनी कन्वर्जन की कैंपेन स्टार्ट की और आपने जो भी उसको Facebook को डाटा दिया, जो इन्फॉर्मेशन दी, उसकी बेसिस पे 50 कन्वर्जन्स हो गई, ठीक है, 50 कन्वर्जन्स हो गई, यानी 50 लोगों ने आपकी ऐप इंस्टॉल कर ली या 50 लोगों ने आपकी प्रोडक्ट बाय कर ली या 50 लोगों ने आपका प्रोडक्ट पेज व्यू कर लिया।
फिफ्टी कन्वर्जन हो गई। अब उन फिफ्टी की बेस पे Facebook क्या करेगा, अगर आप एक्सपैंड की ऑप्शन ऑडियंस सेक्शन में जाओ, वहाँ पे एक्सपैंड की ऑप्शन होती है, अगर आप एक्सपैंड को क्लिक करोगे तो वो उन्हीं फिफ्टी की बेस पे, उन्हीं से मिलते जुलते जो लोग हैं, जो most likely to take action है, जो ऑप्टिमाइजेशन की मैं पहले बात करी थी, वो उन्हीं की बेस पे एक्सपैंड करेगा। उन्हीं से पचास से पाँच सौ पे वो चला जाएगा। लेकिन वो ये ज़रूर मेक श्योर करेगा कि जो पाँच सौ को मैं ये ऐड दिखाने लगा हूँ वो इन्हीं पचास से मिलते जुलते हैं, उनके इंटरेस्ट या उनके डेमोग्राफिक्स या उनके प्रॉब्लम्स या उनकी चीज़ें, ताकि कन्वर्जन्स हों। सो, अगर आप इस फंक्शन को करते हैं एक्सपैंड को, तो ये बेटर परफॉर्मेंस के लिए और कन्वर्जन के लिए बेहतरीन है। लेकिन Facebook सिर्फ तभी एक्सपैंड करता है जब उसको लगे कि कैंपेन की परफॉर्मेंस इंप्रूव होगी, अगर नहीं होगी तो वो नहीं करेगा, ठीक है। फिर कन्वर्जन ऑप्टिमाइजेशन के अंदर आपके पास और चीज़ें होती हैं बजट और स्केड्यूल की, जो आप एड सेट पेज पे देखते हो। कन्वर्जन्स को डिलीवरी, अगर एड डिलीवरी करनी है, कन्वर्जन की कैंपेन है, तो एड डिलीवरी ऑप्टिमाइजेशन में उधर आपके पास ऑप्शन सेलेक्ट आ रही होती है, ऑप्टिमाइजेशन फॉर एड डिलीवरी, उसके आगे ड्रॉप डाउन होता है, तो आपने उसको कन्वर्जन सेलेक्ट करना है क्योंकि आप कन्वर्जन के लिए करें। इसका मतलब है कि वो आपका ऐड उन लोगों को दिखाएगा जो मोस्ट लाइकली टू कन्वर्ट भी हैं और जो लोअर कॉस्ट में कन्वर्ट भी हो जाएंगे। क्यों लोअर कॉस्ट होगी भला? अगर वो ऐड उन लोगों को दिखा रहा है जो आपकी प्रोडक्ट में इंटरेस्टेड नहीं है या जो कन्वर्ट मोस्ट लाइकली नहीं है कि वो कन्वर्ट होंगे, ऐसे हज़ारों लोगों को आपका ऐड दिखाया जा रहा है, तो आपको तो कॉस्ट पड़ रही है ना, पर इंप्रेशन, पर व्यू, पर क्लिक आपको कॉस्ट पड़ रही है, चाहे वो लोग कन्वर्ट कर रहे हैं या नहीं कर रहे, आपको कॉस्ट पड़ रही है। इसलिए ये एक्स्ट्रा कॉस्ट बचाने के लिए कि गैर मुतल्लिका लोगों तक आपका ऐड ना जाए, जो लोग आपकी प्रोडक्ट में इंटरेस्टेड नहीं है, जिनका बजट नहीं है, जिनकी अफोर्डेबिलिटी नहीं है, जिनका इंटरेस्ट ही नहीं है, जिनका प्रॉब्लम ही नहीं है, उन लोगों तक आपका ऐड ना जाए और वो इररेलेवेंट क्लिक्स के पैसे आपको ना पड़े। सो ये कॉस्ट इफेक्टिव वे में Facebook आपको कन्वर्जन करके देता है अगर आप इसको सेलेक्ट करो। फिर कन्वर्जन विंडो, कन्वर्जन विंडो के अंदर होता है कि ये हर बिजनेस की डिफरेंट हो सकती है, one day click, seven day click, one day click और व्यू, सेवन डे क्लिक और वन डे व्यू। यानी कन्वर्जन विंडो से क्या मुराद है? विंडो का मतलब होता है कि टाइम स्पैन कितना है एक बंदे का आपका ऐड देखने में और आपकी प्रोडक्ट बाय करने में या आपकी ऐप इंस्टॉल करने में, आपका जो कन्वर्जन इवेंट है उसके होने में ऐड देखने के बाद कितनी देर लगनी चाहिए। एक क्लिक के बाद ही उसको कन्वर्ट कर लेना चाहिए, सात दिन के अंदर उसको कन्वर्ट करना चाहिए या कब करना चाहिए। सो ये आपने अपने यूज़र के बारे में डिसाइड करना होता है और जितना बेहतर इन्फॉर्मेशन आप Facebook को यहाँ पे दोगे उतना अच्छा वो आपको गाइड कर सकेगा। फॉर एग्जांपल, आप पहली बात तो आप क्या चाहते हो कि कौन से एक्शन हैं जो कन्वर्जन के इवेंट को लेके जाएंगे, सिर्फ क्लिक या व्यू दोनों, सिर्फ क्लिक चाहिए, सिर्फ व्यू चाहिए या दोनों चाहिए। फिर क्लिक के एक दिन बाद हो, सेवन दिन बाद हो या क्लिक और व्यू के दोनों बाद हो। सो, समटाइम्स ऐसा होता है कि लोग क्लिक तो करते हैं, लेकिन वो ऐड को या आगे पेज को जाके फर्दर व्यू नहीं करते, कन्वर्ट नहीं करते। सो, इन चीज़ों को जब आप इस्तेमाल करोगे, ऑप्टिमाइजेशन को, डिलीवरी को, तो आपके लिए कन्वर्जन्स ईजी हो जाएंगी। ठीक है, फिर इंस्टेंट एक्सपीरियंस होता है Facebook में, चूँकि वो पाकिस्तान में नहीं है अवेलेबल तो हम उसके ऊपर डिस्कशन नहीं कर रहे। फिर कन्वर्जन को करने के अब आपको समझ आ गया कि आपने इम्प्लीमेंट कर लिया Facebook के टूल्स, आपको पता चल गए। अब कन्वर्जन को करने के कौन कौन से तरीके होते हैं। वेबसाइट पे हो सकती है कन्वर्जन, ऐप पे हो सकती है कन्वर्जन और मैसेंजर में हो सकती है कन्वर्जन। आगे वाली वीडियो में हम इन तीनों चीज़ों को डिटेल में डिस्कस करेंगे। अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो प्लीज़ मुझसे पूछें। And bye bye.
आ, बहुत सारे लोग जो है हमें देख रहे होते हैं हमारी वीडियोस को और वो ये समझते हैं कि शायद ये सारा कंटेंट और इसके पीछे सारी इन्फॉर्मेशन को इकट्ठा करने में और आप लोगों को हेल्प करने में सिर्फ दानिया एंड काशिफ है, नहीं, इसके पीछे एक बहुत बड़ी टीम है जो आपको जो है हेल्प कर रही होती है ताकि आप तक ये सही कंटेंट पहुंचे। इसलिए आप हमें करें सब्सक्राइब, बेल का आइकन करें हिट, और आप क्या कहना चाहते हैं, आप क्या कहना चाहते हैं, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को।